राधे राधे एवरीवन। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं आपको आंवला नवमी की बहुत ही सरल पूजा विधि बताऊंगी। कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की नौमी तिथि को, यानी कि जो दिवाली के बाद नौमी तिथि आती है, उसे अक्षय नवमी या आंवला नवमी के नाम से जाना जाता है। इस दिन आंवले के पेड़ का पूजन किया जाता है। आंवले के पेड़ में भगवान श्री हरि विष्णु का वास होता है और कार्तिक का पूरा महीना ही भगवान विष्णु को समर्पित होता है। तो आंवला नवमी के दिन आंवले के पेड़ का पूजन करना, आंवले का सेवन करना और आंवले का दान करना बहुत ही शुभ माना जाता है। आंवला नवमी के दिन आंवले के पेड़ के नीचे बैठकर भोजन करने का भी बहुत अधिक फल प्राप्त होता है। तो देखिए, आंवला नवमी के दिन सबसे पहले तो आप आंवले के पेड़ को घर पर भी ला सकते हैं, या तो आप गमले में घर पर लाकर पूजन कर लीजिए, या मंदिर में या कहीं पर भी आंवले का पेड़ आप वहां पर जाकर पूजन कर सकते हैं। आंवले के पेड़ के नीचे हम पहले साफ सफाई कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए, पेड़ के नीचे मैंने चौक लीप लिया है। आप चाहें तो सीधा पोचा लगाकर पूजा कर सकते हैं, यानी कि पेड़ के नीचे हमें पहले सफाई कर लेनी है। उसके बाद हम स्वास्तिक बना लेंगे। तो देखिए, यहाँ पर मैंने आटे से स्वास्तिक बना लिया है। स्वास्तिक बनाने के बाद हम पूजा शुरू करेंगे। तो जब भी हम किसी देव वृक्ष की पूजा करते हैं, सबसे पहले हम जल सींचते हैं। यहाँ पर हमने एक लोटा जल ले लिया है। जल में हम हल्दी मिलाएंगे। तो यहाँ पर थोड़ी सी हल्दी मैंने डाल ली है। हल्दी युक्त जल से हम आंवले को सींचेंगे। तो देखिए, आंवला नवमी के दिन हल्दी का बहुत महत्व होता है, तो हल्दी डाल के आप जल सींचें आंवले को, बहुत ही फलदायी होता है। तो यहाँ पर हमने जल सींच दिया है। इसके बाद देखिए हम पूजा शुरू करेंगे। तो क्योंकि गमला छोटा है इसलिए मैं गमले के नीचे ही मैंने ये स्वास्तिक बना लिया है। आपका गमला अगर बड़ा है तो गमले में ही आप स्वास्तिक बना सकते हैं और पूजन कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने नीचे ये स्वास्तिक बनाया है। गणेश जी के रूप में हम स्वास्तिक का ही पूजन कर लेते हैं। इसके बाद देखिए, थोड़े से मैं यहाँ पर तिल रखूंगी और उसके बाद दिया जला दूंगी। तो यहाँ पर मैंने दिया जला दिया है। दिया जलाने के बाद हम हल्दी से तिलक करेंगे, फिर हम रोली से तिलक करेंगे। तो देखिए, आंवला नवमी है, नौ अंक का विशेष महत्व है, तो हम नौ बार तिलक यहाँ पर करेंगे। गमले को भी मैंने तिलक कर दिया है, यहाँ पर दिए को भी मैंने तिलक कर दिया है और आंवले के पेड़ को भी मैं इस तरह से हल्दी से और रोली से तिलक कर दूंगी। इसके बाद देखिए, वस्त्र स्वरूप हम कलावा समर्पित करेंगे। तो यहाँ पर कलावा जो होता है ना, मोली भी बोलते हैं कुछ लोग इसको, तो यहाँ पर हम कलावा समर्पित कर देंगे। कलावा हम पेड़ पर इस तरह से लपेट देंगे। उसके बाद हमें कोई भी पीले रंग का वस्त्र जरूर लेना होता है। आप सूती वस्त्र ले सकते हैं, रेशमी वस्त्र ले सकते हैं, जो भी आपका सामर्थ्य है उसके हिसाब से आप सवा मीटर, सवा पांच मीटर जितना भी हो सके उतना वस्त्र आप ले लें और दक्षिणा ले लें। ये हम पेड़ को समर्पित करेंगे। साथ में ही हम फूल समर्पित करेंगे। तो हो सके तो आप पीले रंग के फूल समर्पित करें, क्योंकि भगवान विष्णु को पीला रंग अति प्रिय है और पीले रंग के फूल बहुत आसानी से मिल जाते हैं। इसके साथ ही देखिए, हम चने की दाल समर्पित करेंगे, साथ ही हम तिल समर्पित करेंगे। तो सफेद तिल हम यहाँ पर लेंगे और सफेद तिल हम समर्पित कर देंगे। आंवले के पेड़ में भी हम तिल समर्पित करेंगे और दिए में भी हम तिल डालेंगे। इसके बाद हम जल समर्पित करेंगे। अब हम भोग समर्पित करेंगे। तो भोग में हम यहाँ पर पतासे समर्पित कर सकते हैं, कोई भी मिठाई ले सकते हैं या गुड़ ले सकते हैं। जब भी आप भोग समर्पित करेंगे तो मिठाई हमें गमले में नहीं रखनी है, क्योंकि चींटियां लग जाएंगी। थोड़ा सा गमले को इस तरह से दिखा के पेड़ को हम साथ में ही ये मिठाइयां रख देंगे। उसके बाद ऋतु फल समर्पित करेंगे। तो जो भी ऋतु फल है आप वो ले लीजिए।
आंवला नवमी है तो आंवला हमें जरूर समर्पित करना है। आंवला नवमी के दिन आंवले का फल आपको पूजा में जरूर भोग स्वरूप समर्पित करना है। आप चाहें तो आप पांच, ग्यारह, इक्कीस, इक्यावन जितने भी हो सके उतने आंवले आप समर्पित कर सकते हैं। इस दिन आंवले का दान करना, आंवले का सेवन करना, आंवले का पूजन करना बहुत ही फलदायी होता है। तो यहाँ पर हम आंवला समर्पित कर देंगे। और देखिए इसके साथ ही हम कथा सुनेंगे। आंवला नवमी का व्रत किया जाता है और व्रत कथा सुनी जाती है। अगर आपने व्रत ना भी किया हो तो भी आप कथा जरूर सुने। अपने सीधे हाथ में थोड़े से तिल लेकर हम आंवला नवमी की व्रत कथा सुनेंगे। कथा का वीडियो आपको चैनल पर मिल जाएगा, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप वहां से देख लेना। कथा सुनने के बाद जो हमने हाथ में तिल लिए हैं वो हम आंवले के पेड़ को समर्पित करेंगे और थोड़े से तिल हम दिए में भी डाल देंगे। इस तरह से हमारी कथा पूर्ण हो जाएगी। अब देखिए, क्योंकि आंवले में भगवान विष्णु का वास होता है, भगवान विष्णु का पूजन किया जाता है, तो तुलसी आप जरूर समर्पित करें। और उसके बाद जो आंवले मैंने लिए थे, एक एक आंवला देखिए इस तरह से मैं रखती जाऊंगी और परिक्रमा करती जाऊंगी। आंवले के पेड़ की अब हमें परिक्रमा करनी है, तो कम से कम आप नौ परिक्रमा आंवले के पेड़ की जरूर जरूर करें। ये गिनती में आसानी रहती है, इसलिए मैं हर बार एक एक आंवला इस तरह से रखती चली जाऊंगी, जिससे मुझे अच्छे से गिनती हो जाएगी कि नौ परिक्रमा हो गई है। ज्यादा परिक्रमा करना चाहे तो आप ज्यादा भी कर सकते हैं। इसके बाद हम आरती करेंगे, तो यहाँ पर हम भगवान विष्णु की, भगवान गणेश जी की आरती करेंगे। बहुत ही प्रेम पूर्वक आरती करने के बाद हाथ जोड़कर पूजा में रही कमियों के लिए क्षमा याचना करेंगे और अपनी मनोकामनाओं को पूर्ण करने के लिए भगवान से प्रार्थना करेंगे। इसके बाद देखिए, जब पूजा हम कर लेंगे उसके बाद जो आंवले हैं वो हमें दान कर देने हैं। जो भी भोग प्रसाद है वो आप सभी को प्रसाद स्वरूप बांट सकते हैं। इसके साथ ही देखिए, जो जल का लोटा है वो आप आंवले में सींच दें या आप सूर्य देवता को भी अर्घ दे सकते हैं। और देखिए, जो आपने कपड़ा लिया है, जो दक्षिणा ली है और जो आंवले लिए हैं, वो सभी आप पंडित को भी दान कर सकते हैं या भगवान विष्णु के मंदिर में भी आप इनको दान कर सकते हैं। यानी ये चीजें हमें दान करनी है। बाकी जो फल लिए हैं और मिठाइयां भोग प्रसाद का है वो आप सभी बच्चों में या घर के सभी सदस्यों में प्रसाद स्वरूप बांट सकते हैं। इस तरह से आंवला नवमी का पूजन किया जाता है। फ्रेंड्स, आंवला नवमी के पूजन की बहुत ही सरल विधि मैंने आपको बताई है। अगर ये विधि आपको पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करना और हिंदू धर्म के सभी तीज त्योहारों की संपूर्ण जानकारी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो फिर मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा, राधे राधे।